कथक निर्थ एक शास्त्रिय निर्थ है यानि की क्लासिकल डांसर है और हम में से काफी लोग ये जानते हैं कि कथक निर्थ चार घरानों में बटा हुआ है कौन-कौन से पहला लखनो दूसरा जेपुर तीसरा बनारस और चोथा राइगर घराना हम आज बनारस घराने पर चर्चा करेंगे बनारस घराना ठक निर्थ का तीसरा घराना माना जाता है ये दो नामों से जाना जाता है पहला बनारस घराना क्यों क्योंकि इसकी उद्पत्ती वारण असी से हुई यानि की बनारस से हुई दूसरा जानकी प्रसाद घराना क्योंकि जानकी प्रसाद जी वारा नसी के निवासी थे और साती साथ सुप्रसिद्ध अबला वादक पंडित राम साहे जी के भाई भी थे जानकी प्रसाद जी के समय में राजिस्थान के शरी हुकूम राम जी अपने पुत्र चुन्नी लाल जी के साथ घूमते घूमते यूही बनारा सा गए चुन्नी लाल जी की एक खूबी थी चुन्नी लाल जी लड़की बनकर जगे जगे लोगमिर्त किया करते थे पस यूही जानकी प्रसाद जी ने उन्हें देख लिया और उनकी प्रतिवा को देखकर जानकी प्रसाद जी ने हुकुम राम जी से चुन्नी लाल जी को अपने पास रखने की बात कर दे और यहां से चुन्नी लाल जी की शास्त्रिय शिक्षा शुरू हुई यानि कि जानकी प्रसाद जी ने 15 साल तक कथक की शिक्षा चुन्नी लाल जी को प्रताल करी इस शिक्षा में सक्षम होने के बाद चुन्नी लाल जी को राजिस्थान के बीकाने दर्वार में नियूक्ती मिल गए यानि कि उनको काम मिल गया यहाँ पर वो प्रस्तुतिया भी देते थे और साथ ही साथ अपने शिष्यों को भी तयार करते थे उनहीं शिष्यों में चुन्नी लाल जी के छोटे भाई दूला रामची भी उनके शिष्ये हुए जिनोंने शिक्षा प्राप्त की और आगे वो शिशा अपने प्रिये शेशे गणेशी प्रसाद जी को दी दूला राम जी के तीन पुत्र हुए बिहारी लाल, हीरा लाल, पूरन लाल गणेशी लाल जी के भी तीन पुत्र हुए हनुमान प्रसाथ, शिवलाल, पंडित गोपाल जी ये सभी के सभी अपने समय के श्रेष्ट नर्थ तक रहें अब बात करते हैं बनारस घराने के ही सुप्रसिद्ध कलाकार श्रीकृष्ट कुमार जी श्री कृष्ट कुमार्ची ने लकनो घराने के श्री शंभु महाराची से निर्द की शिक्षा प्राप्त की और दिल्ली में अपना जीवन बिदाते हुए अपने कई शिश्यों को तयार किया और इस घराने को आगे बढ़ाया लोगों का ऐसा मत है ऐसा कहा जाता है कि बनारस घराना राजिस्थान के सबसे प्राचीन सामल दाज घराने से संबंद रखता है ऐसा क्यों क्योंकि जान की प्रसाद जी सामल दाज जी के बंशच थे जो बनारस आकर पस गए थे